नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के युवाओं को बेरोजगारी भत्ता के बजाय प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी कराएगी सरकार। Jharkhand सरकार ने पिछले वर्ष बेरोजगारों को प्रोत्साहन भत्ता देने का निर्णय लिया था। मुख्यमंत्री प्रोत्साहन योजना स्वीकृति होने के बाद भी यह शुरू नहीं हो सकी थी। अब Jharkhand सरकार बेरोजगारों को प्रोत्साहन भत्ता देने की बजाय आकांक्षा योजना की तर्ज पर उनकी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कराने का निर्णय लिया है। इसके लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना शुरू करने की तैयारी की जा रही है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग इसे लेकर प्रस्ताव योजना अधिकृत समिति को भेजने की तैयारी कर रहा है। इसके बाद इस पर कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। बता दें, मुख्यमंत्री सारथी योजना पायलट प्रोजेक्ट के रूप में रांची, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, देवघर तथा हजारीबाग में शुरू होगी। इसके तहत यूपीएससी, जेपीएससी के अलावा बैंकिंग एवं रेलवे की परीक्षा की तैयारी को लेकर युवाओं का चयन परीक्षा के माध्यम से किया जाएगा। यह परीक्षा किसके द्वारा आयोजित की जाएगी, अभी यह तय नहीं हुआ है। प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी टेंडर के आधार पर चयनित होने वाले कोचिंग संस्थानों के माध्यम से दी जाएगी। Jharkhand के मौसम में लगातार बदलाव देखने को मिल रहा है। Jharkhand के सभी जिलों में मौसम बदल रहा है। बारिश के साथ साथ तेज हवा और गर्जन भी हो रही है। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि शनिवार को राज्य के उत्तर पश्चिमी और दक्षिणी इलाकों में भारी बारिश हुई। उन्होंने बताया कि आने वाले 24 घंटे में पलामू प्रमंडल के साथ सिमडेगा, चाईबासा, जमशेदपुर, खूंटी, गुमला के अलावा सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम में भारी बारिश और वज्रपात के साथ 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है। बता दें कि Jharkhand में 23 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। सीएम Hemant ने लॉन्च की नई पर्यटन नीति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नई दिल्ली में Jharkhand की नई पर्यटन नीति लॉन्च किया। लॉन्चिंग कार्यक्रम में सीएम ने कहा, हमारे टूरिज्म पॉलिसी में कई प्रकार के फायदे की बात है। टूरिज्म सेक्टर में निवेश करने वाले सभी निवेशकों से आग्रह होगा कि आप Jharkhand आए। उन्होंने कहा कि पहले आओ और पहले पाओ के आधार पर पहले निवेश करने वाले निवेशकों को हम स्पेशल पैकेज देंगे। अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि Jharkhand को हमेशा एक्सट्रैक्शन के नज़रिए से देखा गया है, अब Jharkhand को अट्रैक्शन के नज़रिए से दुनिया देखे, यही हमारा लक्ष्य है। यहाँ के जल, जंगल, पहाड़, झरने, नदियाँ में पर्यटन के दृष्टिकोण से असीम संभावनाएं हैं। आप देखेंगे राज्य का नया टूरिज्म पॉलिसी उसी लक्ष्य को प्रतिबिंबित करता है।
पूजा सिंघल की बेटी को सीबीएसई बारहवीं में मिले संतानवे पॉइंट छः प्रतिशत अंक। मनी लॉन्ड्रिंग केस में फंसी Jharkhand की आईएएस पूजा सिंघल की बेटी आयुषी पुरवार ने बारहवीं की परीक्षा में कमाल कर दिया है। बता दें, वो डीपीएस Ranchi में आठ संकाय में पढ़ती थी। उन्हें संतानवे पॉइंट छः प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं। खास बात यह है कि उनकी बोर्ड परीक्षा के समय ही उनके घर पर रेड पड़ी थी। मुश्किल समय में भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और विषम परिस्थिति में परीक्षा में शामिल हुई। आपको बता दें कि आयुषी की बोर्ड परीक्षा 6 मई से सोशियोलॉजी विषय के साथ शुरू हो रही थी। उसी दिन सुबह छः बजे ईडी की टीम उनके घर पहुँची थी। एक तरफ आयुषी की परीक्षा चल रही थी तो वहीं दूसरी तरफ ईडी की टीम का उनके घर पर लगातार आना लगा हुआ था। इसके बावजूद इनके उन्होंने आत्मविश्वास और हौसले से पूरी परीक्षा खत्म की और अंतिम रिजल्ट में सफलता हासिल की। रामगढ़ में बारिश के दौरान वज्रपात से मीथेन गैस में लगी आग। Jharkhand के रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत लइयो उत्तरी व लइयो दक्षिणी पंचायत में कई जगहों पर तेजी से मीथेन गैस का रिसाव जारी है। शनिवार को तेज बारिश के दौरान वज्रपात से लइयो करमाली टोला स्थित डीप बोरिंग से मीथेन गैस के रिसाव के दौरान अचानक आग पकड़ ली। आग की लपेटों को देखने के लिए आसपास के ग्रामीण की भीड़ जुट गई। घटना की सूचना मिलने पर सीसीएल Jharkhand उत्खनन परियोजना का प्रबंधन घटनास्थल पर पहुँचा और आग की लपेटों को देखकर वे अचंभित रह गए। बता दें, करीब दो से तीन घंटे तक आग की लपेटें निकलती रही। इसी बात आग स्वतः बुझ गया। नक्सली संगठन टीएसपीसी का zonal commander Adesh Ganjhu arrest. Jharkhand में नक्सली संगठन टीएसपीसी का सब जोनल कमांडर आदेश गांझू को लातेहार पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उनकी निशानदेही पर ग्रेनेड, काफी संख्या में गोलियाँ, एक देसी बंदूक, आठ वाकी टॉकी समेत कई अन्य सामान बरामद किए गए। लातेहार जिले के बालूमाथ थाना क्षेत्र के सीरम जंगल की दामोदर नदी के किनारे टीएसपीसी का दुर्दत्ता उग्रवादी आदेश गांझू उर्फ मंगरा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। ये जानकारी एसपी अंजनी अंजन ने न्यू पुलिस लाइन में आयोजित एक प्रेस वार्ता में दी है। हेमंत सोरेन सरकार से समर्थन वापसी की चेतावनी। राष्ट्रपति चुनाव के बाद राज्य में मची सियासी उथल पुथल के बीच झामुमो नीत गठबंधन सरकार को समर्थन दे रहे राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के विधायक कमलेश कुमार सिंह की नाराजगी सामने आई है। पार्टी नेतृत्व के निर्देश पर हेमंत सरकार को समर्थन दे रहे विधायक का कहना है कि सरकार को समर्थन देने का उन्हें कोई फायदा नहीं हुआ। राज्य में अफसरों ने चारों तरफ लूट मचा रखी है। बता दें, Ranchi प्रेस क्लब में मीडिया से मुखातिब कमलेश कुमार सिन्हा ने कहा कि यही हाल रहा तो वे कड़ा फैसला लेने को बाध्य होंगे।
भारतीय सेना में उग्रवादियों की सेंधमारी, Jharkhand में मिले हथियार। Jharkhand के लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र स्थित सीरम जंगल में दामोदर नदी किनारे तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी के उग्रवादियों के खिलाफ छापेमारी में बरामद 40 एमएम एचई ग्रेनेड सिर्फ व सिर्फ भारतीय सेना के लिए सप्लाई होता है। इसका प्रयोग सिर्फ भारतीय सेना करती है। सिर्फ सेना को सप्लाई होने वाला 40 एमएम एचई ग्रेनेड व इससे संबंधित अत्याधुनिक हथियार की Jharkhand में पहली बार बरामदगी ने Jharkhand पुलिस ही नहीं बल्कि केंद्रीय जांच एजेंसियों के भी कान खड़े कर दिए हैं। खरीफ फसल की खेती पिछड़ने से किसान चिंतित न हो, कृषि पदाधिकारी। रांची जिला में खरीफ मौसम में कम बारिश होने एवं पिछले साल की तुलना में धान फसल के आच्छादन में कमी पर शनिवार को किसान गोष्ठी की गई। कार्यक्रम कांके के मुरुम गांव में आयोजित किया गया। रांची जिला कृषि पदाधिकारी विकास कुमार की अध्यक्षता में हुई गोष्ठी में किसानों को कम अवधि के धान बीज प्रभेद व सूखारोधी प्रभेद मसलन सहभागी I R चौंसठ डी आर टी लगाने की सलाह दी गई। वहीं वैकल्पिक फसल के रूप में मड़ुआ, सरगुजा, कुल्थी के बीज लगाने की सलाह दी गई है। पहली से आठवीं के शिक्षकों का होगा ट्रेनिंग नीड एनालिसिस। Jharkhand के पहली से आठवीं के एक लाख सात हजार शिक्षकों का ट्रेनिंग नीड एनालिसिस होगा। सत्ताईस से तीस जुलाई तक हर प्रखंडों में इसका आयोजन किया जाएगा। इस दौरान शिक्षकों की आवश्यकता व असुविधा पर विचार किया जाएगा। प्रखंडों में हर दिन सौ सौ शिक्षकों को टीएनए स्थल पर प्रतिनियोजित किया जाएगा। यदि प्रखंड में 400 से ज़्यादा शिक्षक हैं तो प्रखंड स्तर पर निर्धारित 100 से अधिक संख्या बढ़ाई जा सकेगी। बोकारो स्कूल पर आकाशीय बिजली गिरी, 25 बच्चों पर प्रभाव पड़ा। Jharkhand की राजधानी रांची से लगभग 100 किलोमीटर दूर बोकारो में एक सरकारी विद्यालय पर शनिवार को आकाशीय बिजली गिरी, जिसकी चपेट में आकर आधा दर्जन बच्चे झुलस गए। पुलिस सूत्रों के मुताबिक बोकारो के जरीडीह ब्लॉक के बंधडी माध्यमिक विद्यालय के प्रधानाध्यापक शशि महतो ने बताया कि दोपहर लगभग साढ़े बारह बजे बरामदे में कुछ कक्षा के छात्र पढ़ाई कर रहे थे। अचानक वहां वज्रपात हुआ। इससे वहां पढ़ रहे बच्चे उसकी चपेट में आ गए। उन्होंने बताया कि घटना के बाद तुरंत बच्चों को जैना मोड़ सदर अस्पताल ले जाया गया। मामले की जानकारी वरीय अधिकारियों को भी दी गई। महतो ने बताया कि इस घटना में 25 से 30 बच्चों पर वज्रपात का प्रभाव पड़ा है, लेकिन आधा दर्जन बच्चे झुलस गए हैं।
कांग्रेस के बागी विधायकों को नेतृत्व की तलाश। राष्ट्रपति चुनाव के दौरान कांग्रेस विधायकों द्वारा नेतृत्व के निर्देश की अनदेखी कर राजग प्रत्याशी को वोट देने का मुद्दा अभी शांत नहीं होने जा रहा है। बगावती विधायकों के सामने समस्या यह है कि उनका नेतृत्व करने वाला कोई चेहरा खुलकर सामने नहीं आ रहा। कहने को लोग वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव का नाम ले रहे हैं। राष्ट्रपति चुनाव के दौरान द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में उरांव के बयान को उठाकर देखा जा रहा है, लेकिन बगावत करने वाले कई संदिग्ध विधायक पहले से ही उरांव को मंत्री बनाए जाने का विरोध करते रहे हैं। जेएसएससी ने अब भी रद्द नहीं की जेई नियुक्ति परीक्षा। बीजेपी Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जूनियर इंजीनियर नियुक्ति परीक्षा लीक गई। इस परीक्षा का पेपर लीक होने का मामला तूल पकड़ा। इसके बाद धनबाद के अभ्यर्थी की ओर से मामला दर्ज कराया गया। मामले की जांच के बाद प्रश्न पत्र लीक करने वाले आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया, लेकिन आयोग ने इस परीक्षा का रद्द नहीं किया। इस बाबत ने राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश के ट्वीट करते हुए आरोप लगाया है कि इस मामले में बड़े रकम की उगाही हुई है। भूमि अधिग्रहण हस्तांतरण को लेकर रांची डीसी ने की बैठक। रांची उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने भूमि अधिग्रहण और हस्तांतरण मामले को लेकर विस्तार से समीक्षा बैठक की, जहां एनएचएआई एवं विभिन्न परियोजनाओं को लेकर संबंधित पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। साथ ही प्रभावित रैयतों के भुगतान में तेजी लाने को कहा। बैठक में उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने एनएच तेईस गुमला पलमा फोर लेन परियोजना, एनएच तैंतीस रांची रिंग रोड परियोजना, ओरमांझी में एनएच तैंतीस में अवैध दखल, सरला बिरला एनएच पचहत्तर मुरगू सहित विभिन्न परियोजनाओं के विस्तार से जानकारी ली। कोर्ट फीस बढ़ोतरी के खिलाफ 25 को मार्च करेंगे वकील। Jharkhand राज्य बार काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्णा ने कहा है कि यदि कोर्ट फीस में बढ़ोतरी का निर्णय वापस नहीं लिया गया तो 25 जुलाई को राज्य के सभी अधिवक्ता न्यायिक कार्य नहीं करेंगे। पूरे राज्य में वकील आंदोलन करेंगे। वह शनिवार को काउंसिल कार्यालय में पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने बताया कि 25 जुलाई को न्यायिक कार्य नहीं करने से संबंधित पत्र सभी जिलों के बार संघों को भेज दिया गया है। सरकार ने काउंसिल की सहमति के बगैर ही कोर्ट फीस में बढ़ोतरी कर दी है। इसका असर आम लोगों और वकीलों पर भी पड़ेगा। जेएसएससी जेई प्रश्न पत्र लीक मामले में आरोपी रंजीत मंडल अरेस्ट। जेई प्रश्न पत्र लीक मामले में पुलिस ने आरोपी रंजीत मंडल को उड़ीसा से गिरफ्तार कर लिया है। ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने बताया कि सरगना की तलाश में छापेमारी की जा रही है। इसमें Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के कर्मी के मिली भगत को लेकर भी जांच जारी है। उन्होंने बताया है कि बड़ा गिरोह है जो 15 से 20 लाख रुपए में प्रश्न पत्र बेचता है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा कनीय अभियंता की नियुक्ति को लेकर 3 जुलाई 2022 को सुबह 10 बजे से लिखित परीक्षा ली गई थी, परंतु परीक्षा से दो घंटे पहले ही प्रश्न पत्र लीक होकर वायरल होने लगा था।
जेएससीए स्टेडियम में मना Inner Wheel Club of Swarnarekha. Inner Wheel Club of Swarnarekha Ranchi का छठा पदस्थापना समारोह जेएससीए स्टेडियम धुरवा में मनाया गया। कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि पूर्व जिला अध्यक्ष श्रीमती पूनम प्रकाश के द्वारा दीप प्रज्वलन एवं रिंकू बनर्जी के वंदना गायन से हुआ। क्लब की निवर्तमान अध्यक्ष नीता नारायण ने सत्र 2022-23 की अध्यक्ष नम्रता कुमार को विधिवत पिन पहनाकर पदभार सौंपा। वज्रपात से घायल बच्चों से मिले शिक्षा मंत्री। Jharkhand के सभी स्कूल में तड़ित चालक लगाया जाएगा ताकि भविष्य में वज्रपात संबंधित कोई घटना नहीं हो। यह बात शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कही। श्री महतो बांधडी मध्य विद्यालय में वज्रपात से पीड़ित बच्चों का हालचाल लेने के लिए बोकारो जनरल अस्पताल पहुँचे, बच्चों की स्थिति का जायजा लिया। मौके पर उन्होंने कहा कि स्कूल में तड़ित चालक लगाने संबंधी आदेश फौरन जारी किया जाएगा। जहां तक बांधडी मध्य स्कूल की बात है, यहां 10 दिन के अंदर तड़ित चालक लगेगा। ग्यारहवें दिन स्कूल का फिर से मुआयना किया जाएगा। मौके पर डीडीसी कीर्ति श्री जी, आपदा अधिकारी शक्ति कुमार, जिला शिक्षा पदाधिकारी नीलम आइलिन टोपो, झामुमो जिला अध्यक्ष हीरालाल मांझी, बोकारो महानगर अध्यक्ष मंटू यादव अन्य मौजूद थे। लातेहार में ग्राम सभा कर सीमा पर लगा दिया बोर्ड, गांव में नो एंट्री। Jharkhand के लातेहार जिला के चंदवा प्रखंड में प्रस्तावित बनहरदी कोल ब्लॉक से प्रभावित हो रहे बारी पंचायत के कुछ लोगों ने पांचवीं अनुसूची क्षेत्र का हवाला देते हुए ग्राम सभा के बाद पारंपरिक रीति रिवाज से पूजन कर पंचायत की सीमा पर बोर्ड लगा दिया है। रीति रिवाज से पूजा भेगराज पाहन व नरेश पुजार ने संपन्न कराई। ग्राम सभा ने पांचवी अनुसूची क्षेत्र का हवाला देते हुए गांव में बाहरी लोगों की एंट्री पर रोक लगा दी है। बारी गांव के प्रवेश मार्ग के अलावा सीमाने पर ऐसी कुल पाँच बोर्ड लगाए गए हैं। प्रखंड में बनहरदी कोल ब्लॉक की शुरुआत होनी है। पंकज मिश्रा डमी कंपनियों के सहारे लोगों को दिलाता था टेंडर। टेंडर घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान के दौरान गिरफ्तार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा ईडी की रिमांड पर है। रिमांड के तीसरे दिन भी उनसे पूछताछ जारी रही। ईडी को इस बात की जानकारी मिली है कि संथाल के क्षेत्र में ऐसे दर्जन भर टेंडर हैं जिनमें पंकज मिश्रा व उनके सहयोगी ने डमी कंपनी खड़ी कर अपने लोगों को टेंडर दिलाया। ये टेंडर करोड़ों रुपए के हैं। ईडी को इन टेंडर के बारे में जानकारी मिली है, जिसके बारे में जानकारी जुटाई जा रही है और पंकज मिश्रा से उसका सत्यापन कराया जा रहा है। धन्यवाद।